Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर टेन की क्वेश्चन आंसर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि चैप्टर काफी बड़ा था, रीडिंग जो है वो करना बहुत जरूरी होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन देखिए, भारत में आने वाला प्रत्येक डैश पर्यटक राजस्थान आता है। राजस्थान में आने वाला प्रत्येक डैश पर्यटक राजस्थान आता है। तो हमारा आंसर जो है वो होना चाहिए कि तीसरा पर्यटक जो है वो राजस्थान आता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यह 1956 में हुई थी। ठीक है, याद रखना, राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना 1956 में की गई थी। पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस वर्ष दिया गया? पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस वर्ष दिया गया? तो ये उद्योग का दर्जा जो है पर्यटन को दिया गया उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। तो ज्योग्राफी के दृष्टिकोण से भी आपका ये क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो याद रखिएगा कि पर्यटन को उद्योग का दर्जा जो है वह उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में दिया गया था। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा को संस्कृत महाविद्यालय से मस्जिद में किसने तब्दील किया? अढ़ाई दिन का झोपड़ा को संस्कृत महाविद्यालय से मस्जिद में किसने तब्दील किया? तो सुल्तान मोहम्मद गौरी के सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक ने। सुल्तान मोहम्मद गौरी के सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वह बनवाया था। इससे पहले यहाँ पर संस्कृत महाविद्यालय था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो नाम है यह पढ़ने के पीछे क्या कहानी है, क्या किंवदंती है? तो देखिए इसके मंदिर से मस्जिद बनने में अढ़ाई दिन लगे। ठीक है, इसीलिए इसका नाम जो है वो अढ़ाई दिन का झोपड़ा पड़ा। तो ऑप्शन में ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो आपसे पूछ लिए जाते हैं कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। तो यदि हमने लाइन नहीं पढ़ी है तो हम सोचेंगे कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वो अढ़ाई दिन में नहीं बना होगा, ये तो ऐसे ही लिख दिया गया है। तो याद रखना कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वो अढ़ाई दिन में ही बना था। इसके अलावा देखिए यहाँ पर पंजाब शाह बाबा का अढ़ाई दिन का उर्स मेला लगता है। ठीक है, उर्स या मेला लगता है। ठीक है, ये दोनों चीजें जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहती हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, ख्वाजा साहब की दरगाह में कितने मुख्य दरवाजे हैं? ख्वाजा साहब की दरगाह में कितने मुख्य दरवाजे हैं? तो यहाँ तीन दरवाजे हैं, निजाम, शाहजहां व बुलंद दरवाजा। ठीक है, निजाम, शाहजहां व बुलंद दरवाजा।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन। तो देखिए एक चीज याद रखिए कि रीडिंग करने में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि हम सोचते हैं कि रीडिंग करने में बहुत टाइम वेस्ट होगा, लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें कि क्वेश्चन आंसर जो है वो हमें याद नहीं होते हैं। कई बच्चों की ये आती है क्वेरी कि हमें याद नहीं हो रहे हैं, तो वो इसी वजह से नहीं होते हैं कि आपने चैप्टर जो है वो कंप्लीट नहीं पढ़ा। अगर आप किसी भी स्टोरी को पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो कुछ चीजें जो हैं वो हमें रीडिंग करते वक्त ही याद हो जाती हैं और कुछ हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जब हमें याद हो जाती है। ठीक है, तो चलिए, इसीलिए बहुत जरूरी थी रीडिंग करना। यदि आपने नहीं की है तो एक बार अपनी नजरों से एक बार रीडिंग जो है उसको जरूर करना। ख्वाजा साहब की दरगाह में निजाम दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? तो हैदराबाद के नवाब ने करवाया था। ख्वाजा साहब की दरगाह में निजाम दरवाजा का निर्माण जो है वो हैदराबाद के नवाब ने करवाया था। नेक्स्ट है, ख्वाजा साहब की दरगाह में शाहजहां दरवाजा किसने बनवाया था? ख्वाजा साहब की दरगाह में शाहजहां दरवाजा किसने बनवाया था? तो यह मुगल सम्राट शाहजहां ने बनवाया था। ख्वाजा साहब की दरगाह में बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? तो किसने बनवाया था? सुल्तान महमूद खिलजी ने बनवाया था। ठीक है, याद रखना है, ख्वाजा साहब की दरगाह में जो बुलंद दरवाजा है वह बनवाया था सुल्तान महमूद खिलजी ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए चैप्टर में एक भी पॉइंट जो है वो मैंने नहीं छोड़ा है, क्योंकि कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो इसका कुछ भी पता नहीं होता है, लेकिन हमें इतना जरूर पता है कि क्वेश्चन जो है वो हमारे इन बुक्स में से ही आएँगे। ठीक है, क्वेश्चन टेन देखिए, आना सागर झील कृत्रिम झील का निर्माण किसने करवाया? तो आना सागर झील जो है वह कृत्रिम झील है, इसका निर्माण करवाया राजा अजय पाल चौहान के पुत्र अर्णोराज चौहान यानी अन्ना जी ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन इलेवन, आना सागर झील के निकट दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया था? आना सागर झील के निकट दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया था? तो यह मुगल सम्राट जहांगीर ने करवाया था। ठीक है, दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया? जहांगीर ने करवाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, आना सागर झील के निकट पांच बारह दरिया का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण करवाया सम्राट शाहजहां ने। देखिए सारी चीजें जो है वो हमने पढ़ी हुई हैं। पहले मैंने ऐसा सोचा था कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे केवल उनको ही करवाएँगे जो आप लोगों ने नहीं किए हैं अब तक, लेकिन कई बच्चे जो हैं जिन्होंने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं और वो अचानक से राजस्थान का पर्यटन स्थल जो है वो चैप्टर देखते हैं तो उनको क्वेश्चन जो है वो कम मिलेंगे, इस वजह से हर एक क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर ऐड किया गया है।
तो आना सागर झील के निकट पाँच बारह दरिया का निर्माण किसने करवाया? सम्राट शाहजहां ने। नेक्स्ट है, मेयो कॉलेज का निर्माण किसने करवाया था? मेयो कॉलेज का निर्माण किसने करवाया था? रिचर्ड बार्क 1875 में। मेयो कॉलेज का निर्माण करवाया रिचर्ड बार्क ने। कब? 1875 में। मेयो कॉलेज के भवन की स्थापत्य कला किस प्रकार की है? मेयो कॉलेज के भवन की स्थापत्य कला किस प्रकार की है? तो यह इंडो सार्सेनिक यानी भारतीय और अरबी शैली, इन दोनों का मिश्रण है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 15, अजमेर में स्थित सोनी जी की नसिया किस धर्म से संबंधित है? अजमेर में स्थित सोनी जी की नसिया किस धर्म से संबंधित है? तो यह जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 16, विश्व के एकमात्र ब्रह्मा मंदिर की छवि किस प्रकार की है? विश्व के एकमात्र ब्रह्मा मंदिर की छवि जो है वह किस प्रकार की है? तो ब्रह्मा मंदिर कहाँ है ये तो आपने याद किया होगा। इसके अलावा देखिए इसकी जो छवि वह है वह हंस जैसी है, जो कि ब्रह्मा जी का वाहन है। सावित्री जो ब्रह्मा जी की पत्नी, उनका मंदिर जो है वह कहाँ स्थित है? सावित्री जी का मंदिर जो है वह कहाँ स्थित है? यह भी अजमेर के पुष्कर में ब्रह्मा मंदिर के ही पीछे है। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 है, तीर्थ स्थलों का राजा किसे कहा जाता है? तो सभी जानते हैं तीर्थ स्थलों का राजा जो है वह पुष्कर को, पुष्कर सरोवर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 है, पुष्कर सरोवर का आकार कैसा है? पुष्कर सरोवर का आकार कैसा है? तो यह अर्धगोलाकार है। कैसा है? अर्धगोलाकार है, जो कि 9 से 10 मीटर गहरा है। इसमें 500 मंदिर हैं और बावन घाटों से घिरा हुआ है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 20 है, आना सागर झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? आना सागर झील कहाँ है? अजमेर जिले में स्थित है। तो इस तरीके से आज हमने 20 क्वेश्चन किए हैं। इसी तरीके से इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे ताकि आपको यहीं पर जो है वो चीज याद हो जाए और बाद में याद भी न करनी पड़े। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.